Welcome to the Success Classes Bijnor. Dear students, आज हम अपनी वीडियोस में लेकर आए हैं numericals ऑन Diode. यहाँ पर हम आज डिस्कस करेंगे Diode पर बनने वाले न्यूमेरिकल और साथ के साथ Zener Diode पर बनने वाले न्यूमेरिकल। स्टूडेंट, ये वीडियो आज आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। स्टूडेंट्स, वीडियो कैसा लगा लास्ट में कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपने दोस्तों को शेयर भी ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो लाइक भी ज़रूर करें। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपने टॉपिक का, या ये कहें कि इंपॉर्टेंट पार्ट हम करने वाले हैं आज Diode पर बनने वाले जो numericals हैं। अभी तक जितना भी हमने पढ़ा है उनमें जो भी हमने डायोड्स के बारे में जाना है, डायोड्स का पार्ट ऑलमोस्ट थ्योरेटिकल कंप्लीट हो चुका है। फिर अब हम ट्रांजिस्टर डिस्कस करेंगे अगली वीडियोज़ में। स्टूडेंट्स, Diode पर जो न्यूमेरिकल जिस टाइप के बनते हैं वो मैं सारे आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ इसी वीडियो के अंदर, और साथ के साथ Zener Diode पर भी बनने वाले न्यूमेरिकल भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, Zener Diode पर अक्सर न्यूमेरिकल बन जाता है अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स चेक करेंगे तो। ठीक है स्टूडेंट्स, उसके बाद जो हमारे Rectifier, क्लिपर और क्लैम्पर पे जो न्यूमेरिकल बनते हैं वो मैं एक वीडियो और लेके आऊँगा। दो वीडियो में numericals आपके सारे कवर हो जाएंगे। क्लिपर, क्लैम्पर और Rectifier पे बनने वाले न्यूमेरिकल हम अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए तो आज हम Diode पे बनने वाले न्यूमेरिकल को वन बाय वन देख लेते हैं। मैं जितने भी पैटर्न के न्यूमेरिकल बनते हैं वो सारे आपको यहाँ पर सॉल्व कराने वाला हूँ। बस वीडियो में आपको लास्ट तक बने रहना है और ध्यान से numericals को समझना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम। देखिए स्टूडेंट, जो भी न्यूमेरिकल मैं यहाँ पर लेकर आया हूँ वो कभी ना कभी किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं और साथ के साथ मैंने यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि किस ईयर में आए हैं और कितने मार्क्स में न्यूमेरिकल आया है। ठीक है, तो स्टूडेंट जैसा हमारा क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पर, ये देखिए A K T U SEM exam 2013-14 में आया था यहाँ पर और फाइव मार्क्स का आया था यहाँ पर ये न्यूमेरिकल। ठीक है, तो चलिए हम डिस्कस कर लेते हैं इस न्यूमेरिकल को, समझ लेते हैं क्या है इस न्यूमेरिकल में। न्यूमेरिकल बिल्कुल सिंपल आता है Diode से, बस उसको समझने का होता है कि समझ नहीं पाते और स्टूडेंट ज़्यादातर Diode के न्यूमेरिकल को छोड़ के आते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है question number one, a germanium diode carries a current of one milli ampere. एक जर्मेनियम Diode है जो कैरी कर रहा है कितनी current, one milli ampere of room temperature, room temperature पर when a forward bias of one zero point one five volt is applied. यानी कि हमने जो जर्मेनियम Diode है उस पर फॉरवर्ड बायसिंग की हुई है और कितनी वोल्ट अप्लाई किया हुआ है, zero point one five volt apply किया हुआ है और उस टाइम पर वो one milli ampere current carry कर रहा है रूम टेम्परेचर पर। Estimate the reverse saturation current at room temperature. तो हमें यहाँ पर रिवर्स सैचुरेशन करंट फाइंड करनी है रूम टेम्परेचर पर। तो स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें जर्मेनियम Diode की, तो मैंने जब करैक्टरिस्टिक्स बताई थी तो वहाँ पर मैंने एक Diode इक्वेशन बताई थी, उसी का हमें यहाँ पर यूज़ करना है Diode इक्वेशन का। उसमें एक टर्म होती है ईटा। ठीक है, ईटा हमारा जो जर्मेनियम Diode होता है उसके लिए वन होता है और जो सिलिकॉन का Diode होता है उसके लिए टू होता है। ठीक है, यहाँ पर जो करंट दी हुई है आई, वो कितना दिया हुआ है, वन मिली एम्पियर दिया हुआ है। और जो फॉरवर्ड बायसिंग में बोला है तो फॉरवर्ड बायसिंग में वी एफ यानी कि फॉरवर्ड वोल्टेज अगर हम बात करें तो वो कितना दिया हुआ है, ज़ीरो पॉइंट वन फाइव वोल्ट। ठीक है स्टूडेंट, अब आप ये मत समझना कि मैं यहाँ पर सॉल्व न्यूमेरिकल लेके आया हूँ, मैं सॉल्व इसलिए ले रखा है क्योंकि यहाँ पर लिखने में मुझे प्रॉब्लम होती है, ताकि लिखने में कोई प्रॉब्लम ना हो। मैं यहाँ पर न्यूमेरिकल सॉल्व पहले से है तो ये आपको अच्छे से समझा दूँगा, बस आपको ध्यान से वीडियो को सुनना है और देखते हुए जाना है बिल्कुल ध्यान से, ठीक है। मैं कहाँ पर क्या समझा रहा हूँ, ठीक है, और ध्यान से मुझे सुनते जाना है। अब क्या है the expression for forward diode current, यानी कि मैंने जो Diode करंट की इक्वेशन तुम्हें बताई थी उसमें क्या था हमारा I equals to I naught e to the power V F, V F नहीं था बल्कि वी डी था upon eta V T minus one. तो यहाँ पर फॉरवर्ड बायसिंग की बात, बात हो रही है, तो यहाँ पर फॉरवर्ड जो हमारी Diode वोल्टेज है उसकी जगह पर हमने वी एफ यूज़ कर लिया फॉरवर्ड बायसिंग में जो वोल्टेज है Diode की, और आई की जगह पर हमने I F use कर लिया है फॉरवर्ड बायसिंग के लिए, ठीक है। यहाँ पर हमें एज्यूम करना है जो अगर आपको वी टी दिया हुआ है, थ्रेशोल्ड वोल्टेज दिया हुआ है तो ठीक है, लेकिन नहीं दिया अगर न्यूमेरिकल में तो आपको रूम टेम्परेचर पर वी टी जो है वो 26 मिली वोल्ट ही हर बार एज्यूम करना है, लेट करना है, मानना है, ठीक है ना स्टूडेंट। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को, वी टी जो है थ्रेशोल्ड वोल्टेज जो है वो 26 मिली वोल्ट ही आपको एज्यूम करना है अगर एग्जाम में न्यूमेरिकल में नहीं दिया हुआ है तो। अगर दिया हुआ है तो फिर वही लेना है, नहीं दिया हुआ है तो फिर रूम टेम्परेचर पर 26 मिली वोल्ट ही आपको एज्यूम करना है बार बार, ठीक है। अब हमें ये वी टी हमारे पास है, हमारे पास ईटा हमारे पास है, हमारे पास आई है, यानी कि ये आई जो है हमारा ये क्या है एक्चुअल में I F E है, फॉरवर्ड करंट है, और वी एफ हमें दिया हुआ है 0.15 वोल्ट। तो हमें ये सारी वैल्यूज़ जो है अपनी इस इक्वेशन में पुट कर देनी है। चलिए वन बाय वन पुट कर देते हैं। I F की जगह पर हमने one into ten to the power minus thirty, ये थर्टी नहीं होगा, ये मिली एम्पियर है, तो one into ten to the power minus three होगा, ये ज़ीरो नहीं है, ठीक है स्टूडेंट्स, ये ज़ीरो नहीं होगा यहाँ पर, इक्वल्स टू इसको हटा देंगे ज़ीरो को। अब ये न्यूमेरिकल की मैं PDF आपको प्रोवाइड नहीं कराऊँगा, आप ये न्यूमेरिकल जो है ना साथ के साथ नोट भी कर लीजिए, वीडियो को जैसे समझ लें, पहले एक बार समझ लें न्यूमेरिकल को, वीडियो को पॉज करें फिर नोट कर लें, फिर आगे वीडियो अगला न्यूमेरिकल समझें, फिर वीडियो पॉज करें फिर नोट कर लें, इस तरह से, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या होगा हमारा, ये यहाँ पर one into ten to the power minus three, minus three क्यों लिया हमने टेन टू द पावर, क्योंकि ये मिली एम्पियर में है, तो मिली एम्पियर को एम्पियर में कन्वर्ट करने के लिए हमने ten to the power minus three से मल्टीप्लाई कर दिया है वन में, equals to I naught. I naught हमारा ये एज इट इज़ है, यही हमें निकालना है, रिवर्स सैचुरेशन करंट हमारा यही होता है, यही कैलकुलेट करना है। E to the power V F, V F की जगह पर हमने 0.15 वोल्ट है तो 0.15 पुट कर दिया upon one into twenty six, one किसकी जगह पर, ईटा की जगह पर जर्मेनियम Diode के लिए, into twenty six into ten to the power minus three, ये twenty six into ten to the power three ये है। वी एफ हमने जो लेट किया हुआ है, माना हुआ है, एज्यूम किया हुआ है, ट्वेंटी सिक्स मिली वोल्ट है, तो मिली के लिए हमने क्या कर दिया, into ten to the power minus three कर दिया, तो ये वोल्ट में कन्वर्ट हो गया। अब हमारा twenty six into ten to the power minus three volt और ये माइनस वन, ये माइनस वन है। अब ये ई यानी कि एक्सपोनेंशियल है हमारा, ई की पावर, ये सॉल्यूशन हम अपने कैल्सी से बहुत ईजिली कर सकते हैं। ई टू द पावर हम कैल्सी में हमारा ऑप्शन होता है, वहाँ से हम सीधा कैलकुलेट कर सकते हैं, कैल्सी अलाउ होता है, आपको पता ही होगा एग्जाम में, ठीक है स्टूडेंट्स। साइंटिफिक कैलकुलेटर यहाँ पे अलाउ होता है बीटेक के एग्ज़ाम में, तो वहाँ से आप, I hope मैं जहाँ तक समझता हूँ आपने ये चीज़ें समझ ली होंगी कि किस तरह से हमें अपने कैलकुलेटर से कैलकुलेशन करनी है।
यानी कि ई की पावर हमें कैसे कैलकुलेट करना है। अगर नहीं जानते हैं तो अपने टीचर से समझ लीजिएगा, ठीक है, कि कैसे हम ई की पावर कैलकुलेट करते हैं। अपने कैलकुलेटर से बहुत ईजिली कैलकुलेट कर सकते हैं। इसको सॉल्व कर लेंगे। सॉल्व करने के बाद जो भी वैल्यू आएगी उसका e to the power value निकालेंगे। जब वैल्यू कैलकुलेट करेंगे यहाँ पर तो ये आएगा four zero three point four three, four zero three point four three और ये माइनस का वन एज इट इज़ है हमारा, आई नॉट एज इट इज़ है और ये one into ten to the power minus three हमारा एज इट इज़ है, ठीक है। अब हमें यहाँ से क्या निकालना है, आई टू कैलकुलेट करना है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो four zero two point four three हो जाएगा सब्ट्रैक्ट करके। फिर ये इधर मल्टीप्लाई में आई नॉट के साथ जब इसको इधर लेके जाएंगे तो ये डिवाइड में हो जाएगा, तो one upon four zero two point four three हो जाएगा और मल्टीप्लाई में आ जाएगा बाद ten to the power minus three. जब इसको हम डिवाइड करेंगे, कैलसी से सॉल्व करेंगे तो डिवाइड करके हमारी ये वैल्यू आ जाएगी into ten to the power minus six हो जाएगी, ये एम्पियर में है और हम जानते हैं ten to the power minus six जो होता है वो माइक्रो होता है, तो इसलिए हम इसको क्या माइक्रो लिख देंगे इसकी जगह पर। तो हमारा फाइनली आंसर क्या होगा, two point four eight four nine micro ampere, ठीक है स्टूडेंट्स। आई होप आपको ये समझ में आया होगा क्वेश्चन। बहुत इजी न्यूमेरिकल आता है, ये मुझको समझाने में इतना टाइम लग रहा है, लेकिन आप अगर एग्जाम में करेंगे तो इतना टाइम नहीं लगेगा, बहुत जल्दी इसको सॉल्व कर लेंगे। अगर एग्जाम में आपका चॉइस में इस तरह से क्वेश्चन आता है कि एक थ्योरी है और एक न्यूमेरिकल है, या एक थ्योरी है फुल्ली और एक में थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल है, तो अगर आपको न्यूमेरिकल अच्छे से आता है, लगता है कि आप अच्छे से अटैम्प्ट कर सकते हैं, उसको सॉल्व कर सकते हैं विदाउट एनी मिस्टेक, तो आप, मैं ये चाहूँगा या ये कहना चाहूँगा कि आप न्यूमेरिकल वाला ही क्वेश्चन प्रेफर करें, लेकिन तभी करें अगर आप हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि उसको हंड्रेड परसेंट बिल्कुल करेक्ट अटैम्प्ट करेंगे। अगर थोड़ा सा भी डाउट होता है तो आप फिर थियोरेटिकल वाले क्वेश्चन पे जाएं, ठीक है ना स्टूडेंट्स। चलिए आगे बात करते हैं हम सेकंड क्वेश्चन पे। अब सेकंड क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है देख लेते हैं वन बाय वन क्या क्या चीज़ें इसमें हैं। हमारा इससे पहला जो क्वेश्चन था वो सिंपल हमारा Diode इक्वेशन पे था, Diode पे था। ये हमारा Diode रेसिस्टेंस पर है, यानी कि Diode पर ही है। कुल मिला के बात करें तो Diode रेसिस्टेंस हमने पढ़े थे, स्टैटिक और डायनेमिक दो टाइप के रेसिस्टेंस होते हैं, तो उसी पे हमारा Diode रेसिस्टेंस पे न्यूमेरिकल ये भी आया हुआ है, सेकंड सेम में आया हुआ है 2013-14 में, ये भी फाइव मार्क्स में आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए तो क्वेश्चन पढ़ लेते हैं क्या, explain the static and dynamic resistance in P N junction diode. अब देखो इसमें ये थ्योरी का क्वेश्चन है साथ में, यानी कि यहाँ पर हमें स्टैटिक और डायनेमिक रेसिस्टेंस एक्सप्लेन करना है पी एन जंक्शन Diode का। ये मैं वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो मैं जो भी मैंने वीडियो बनाई है उनकी Playlist बना दी है, उनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से आप सारी वीडियोस देख सकते हैं अभी तक की, ठीक है स्टूडेंट्स। उसमें मैंने स्टैटिक एंड डायनेमिक रेसिस्टेंस भी बताया है, तो वहाँ पर आप इसको देख लेंगे थ्योरी के पार्ट को। हम यहाँ पर केवल न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे। क्या है numerical, determine the DC resistance levels for the diode in figure. ये जो यहाँ पर है फिगर में हमें क्या करना है, डीसी लेवल यानी डीसी रेसिस्टेंस लेवल कैलकुलेट करना है, ठीक है। ये इधर फॉरवर्ड बायसिंग के लिए है और ये इधर हमारा रिवर्स बायसिंग के लिए। Diode की एक करेक्टरिस्टिक्स दे रखी है इस न्यूमेरिकल में। सिंपली है क्या कि इस डायग्राम में एक Diode की करेक्टरिस्टिक्स दे रखी है फॉरवर्ड बायसिंग के लिए और ये इधर रिवर्स बायसिंग के लिए।
अब हमें इसमें करना क्या है, इसमें हमें जो डीसी डीसी जो रेसिस्टेंस है, डीसी रेसिस्टेंस हमें यहाँ पर इसके लेवल्स कैलकुलेट करने हैं अलग अलग पॉइंट्स पर, ठीक है। और इसमें क्वेश्चन में दिया हुआ क्या है, एक आईडी दिया हुआ है हमें, ये Diode करंट दी हुई है टू मिली एम्पियर और एक सेकंड क्या दिया हुआ है, Diode करंट है ट्वेंटी मिली एम्पियर। यानी कि क्या है, एक तो ये यहाँ पर इस जगह पर ये वाला जो पॉइंट है ये यहाँ पर इस तरह से ये टू मिली एम्पियर दिया हुआ है यहाँ पर, और एक हमें दिया हुआ है ट्वेंटी मिली एम्पियर ये वाला यहाँ पर, ये करंट दो, यानी कि इन दो करंट पे हमें कैलकुलेट करना है। साथ में जो वीडी दिया हुआ है, Diode वोल्टेज जो दिया हुआ है माइनस के टेन वोल्ट दिया हुआ है, यानी कि ये वाली वैल्यू दी हुई है माइनस के टेन वोल्ट, मतलब रिवर्स बायसिंग में क्या है माइनस के टेन वोल्ट, इस पर हमें कैलकुलेट करना है। यानी कि इन तीन पॉइंट पर ट्वेंटी मिली एम्पियर करंट पे हमें रेसिस्टेंस मेज़र करना है, हमें टू मिली एम्पियर पे रेसिस्टेंस मेज़र करना है, और हमें माइनस के टेन वोल्ट यानी कि हम बोलें तो रिवर्स बायसिंग में टेन वोल्ट पर हमें रेसिस्टेंस की वैल्यू मेज़र करनी है, ठीक है ना। तो अब हम बात करें टू मिली एम्पियर की। सबसे पहले हम बात करते हैं टू मिली एम्पियर करंट की। तो टू मिली एम्पियर करंट हमारा कहाँ पर है, इस पॉइंट पर है। इस पॉइंट पर हमें रेसिस्टेंस मेजर करना है। तो रेसिस्टेंस हमें पता है जो हमारा डीसी रेसिस्टेंस होता है, सिंपल फार्मूला होता है VD upon ID, diode voltage upon diode current. तो अगर हम इस पॉइंट पर बात करें, ये जो हमारा पॉइंट है इस करेक्टरिस्टिक्स में, तो इस पॉइंट पर वोल्टेज कितनी है 0.5 और इस पॉइंट पर करंट कितनी है टू मिली एम्पियर। तो 0.5 upon two into ten to the power minus three, minus three किस लिए, मिली एम्पियर के लिए। तो यहाँ पर ये हमारी वैल्यू है आर एफ वन की बात करें, forward resistance one, V D upon I D, V D की वैल्यू कितनी होगी zero point five volt upon two into ten to the power minus three कर लेंगे इसको मिली एम्पियर को। जब इससे डिवाइड करेंगे तो हमारा सीधा सीधा क्या आ जाएगा, टू फिफ्टी ओम आ जाएगा। तो इस पॉइंट पर हमारा रेसिस्टेंस कैलकुलेट हो चुका है टू फिफ्टी ओम। अगर हम बात करें इस ट्वेंटी मिली एम्पियर की, ट्वेंटी मिली एम्पियर पे देखें तो ये कहाँ पर है, इस पॉइंट पर है, ठीक है। इस पॉइंट पर हमें मेजर करना है, यहाँ पर वोल्टेज कितना है ज़ीरो पॉइंट एट है, यहाँ पर करंट कितना है ट्वेंटी मिली एम्पियर है। तो यहाँ हम सीधा सीधा क्या करेंगे, point eight upon twenty into ten to the power minus three करेंगे, डिवाइड करेंगे तो हमारा सीधा सीधा क्या आ जाएगा फोर्टी ओम यहाँ पर आंसर आ जाएगा दूसरा। तो आर एफ टू कितना हो गया, यानी फॉरवर्ड रेसिस्टेंस एफ टू सीधा यहाँ पर है, V D upon I D, V D हमारा जीरो पॉइंट एट यानी कि अपॉन ट्वेंटी मिली एम्पियर। यहाँ मिली को हम कन्वर्ट कर लेंगे, मिली एम्पियर होगा ये, सॉरी यहाँ पर वोल्ट लिखा हुआ है, ये वोल्ट नहीं होगा, यहाँ पर एम्पियर होगा, ठीक है, ट्वेंटी मिली एम्पियर यहाँ पर ए बनेगा, ठीक है ना। तो मिली की जगह पर twenty into ten to power minus three कर देंगे, डिवाइड करेंगे कैल्सी से तो कितना आ जाएगा हमारा फोर्टी ओम आ जाएगा सीधा सीधा। अगर हम बात करते हैं DC resistance at VD, VD पर यानी कि इस वोल्टेज पर जो दिया हुआ है रिवर्स बायसिंग में टेन वोल्ट, इस पर अगर हम देखें तो यहाँ पर इस पॉइंट पर यानी कि इस कुल मिलाकर हमें इस पॉइंट पर रेसिस्टेंस कैलकुलेट करना है। इस पॉइंट पर करंट कितना दिया हुआ है, वन माइक्रो एम्पियर दिया हुआ है, तो वीडी कितना हो गया हमारा ten upon one into ten to the power minus six, यानी कि टेन। अब ये मत कहना कि यहाँ पर माइनस साइन क्यों नहीं यूज़ किया, माइनस साइन ये रिवर्स बायसिंग में वोल्टेज को इंडिकेट कर रहा है, ना कि वोल्टेज माइनस में होता है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो ये रिवर्स बायसिंग को इंडिकेट कर रहा है, तो यहाँ पे हमें माइनस नहीं लेना है कैलकुलेशन में, सीधा सीधा ten upon one micro ampere, micro की जगह पर हम क्या यूज़ करेंगे one into ten to the power minus six, जब इसे डिवाइड करेंगे तो सीधा सीधा हमारा ten into ten to the power सिक्स आ जाएगा, तो इसलिए हमने इसको क्या लिख दिया, प्लस सिक्स हो जाएंगी, तो सिक्स हमारी जो होती है वो मेगा ओम कहलाती है, तो इसलिए टेन हमारा क्या हो गया, टेन मेगा ओम हो गया। क्लियर स्टूडेंट्स, ये सेकंड न्यूमेरिकल भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। हम तीनों पॉइंट्स पर अपना रेसिस्टेंस कैलकुलेट कर चुके हैं। रेसिस्टेंस से इस तरह का न्यूमेरिकल बनता है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर शेयर करें ताकि उनको भी बेनिफिट्स मिल सकें, और कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसा लग रहा है, और कोई डाउट होता है किसी न्यूमेरिकल में कोई डाउट है या कोई और ऐसा न्यूमेरिकल जो तुम्हारे सामने हो या तुम्हारे पास हो और तुमसे सॉल्व नहीं हो पा रहा हो, कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो ज़रूर कमेंट करके बताएं, मैं उसको अगली वीडियो में ले लूँगा और उसको सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए अगला न्यूमेरिकल डिस्कस करते हैं, न्यूमेरिकल नंबर थ्री। इस न्यूमेरिकल में क्या दिया हुआ देखो, ये किस पर न्यूमेरिकल है, ये वाला हमारा Rectifier पे न्यूमेरिकल है, देख के ही पता चल रहा है हमारा क्या है, हाफ वेव Rectifier का सर्किट है। तो Rectifier का न्यूमेरिकल भी मैंने इसी में ही ले लिया है। अब अगली जो वीडियो होगी हमारी उसमें क्लिपर क्लैम्पर हम डिस्कस करेंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, उसमें हम क्लिपर के और क्लैम्पर के न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे। वहाँ से भी एक न्यूमेरिकल हंड्रेड परसेंट एग्जाम में बनता है, क्लिपर या क्लैम्पर से एक न्यूमेरिकल हंड्रेड परसेंट एग्जाम में बनेगा ही बनेगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है हमारा, an AC supply of 230 volt is connected to a half wave rectifier circuit. देखो सर्किट दिया हुआ है, अगर सर्किट यहाँ नहीं लिखा होता तो हमें खुद ही पहचान लेना है कि ये किसका हाफ वेव Rectifier का सर्किट है, लेकिन उसने यहाँ पर भी मेंशन किया हुआ है। Through a transformer having turns ratio कितने दे रखा है, टेन रेशियो वन, यानी कि नंबर ऑफ टर्न्स जो होते हैं हमारे एन वन एन टू, ये एन वन और एन टू यानी कि प्राइमरी में कितने नंबर ऑफ टर्न्स हैं और सेकेंडरी में कितने नंबर ऑफ टर्न्स हैं उनका रेशियो है। यहाँ पर टेन है तो यहाँ पर वन है, यहाँ पर ट्वेंटी होगा तो यहाँ पर टू है, यहाँ पर थर्टी होगा तो यहाँ पर थ्री है, तो रेशियो है टेन रेशियो वन का। ठीक है, तो हमें क्या करना है, डिटरमाइन करना है क्या, एक तो डीसी आउटपुट वोल्टेज मेजर करनी है, दूसरा हमें क्या मेजर करना है, peak inverse voltage of diode, यानी कि पीक इनवर्स वोल्टेज हमें मेजर करनी है। हाफ वेव Rectifier के कॉन्टेक्स्ट में करेंगे, ये ध्यान रखेंगे peak inverse voltage half wave rectifier का कितना होता है, वीएम होता है। सेंटर टैप का कितना होता है, टू वीएम होता है। और ब्रिज Rectifier की अगर हम बात करें तो कितना होता है, उसका भी हमारा वीएम होता है। ठीक है, assume the diode to be ideal one, यानी कि हमें जो Diode है आइडियल कंसिडर करके चलना है, यानी कि आइडियल के केस में मैंने आपको समझाया था कि कब फॉरवर्ड होता है कब रिवर्स होता है, ये हम प्रीवियस वीडियोस में अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। चलिए तो न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं। यहाँ पर न्यूमेरिकल में क्या है कि given that N one upon N two equals to ten, यानी कि टेन अपॉन वन भी लिखेंगे तो भी ये गलत नहीं होगा। ठीक है ना, इस तरह से टेन अपॉन वन रेशियो दिया हुआ है N one upon N two equals to ten upon one. ठीक है, प्राइमरी आर एम एस वोल्टेज कितनी दी हुई है, V one two thirty volt दी हुई है, यानी कि यहाँ की प्राइमरी की जो वोल्टेज दी हुई है कितनी है, टू थर्टी वोल्ट है। अब हमें, हमें इस रिलेशन को सीधा सीधा पता ही है, ये हमारा ट्रांसफार्मर का एक नंबर ऑफ टर्न्स और वोल्टेज का रिलेशन होता है प्राइमरी में और सेकेंडरी में, N one upon N two equals to V one upon V two. तो यहाँ से हम क्या करेंगे, हमारे पास वी वन भी दिया हुआ है क्वेश्चन में, एन वन भी दिया हुआ है, एन टू भी दिया हुआ है, तो यहाँ से हम वी टू कैलकुलेट कर लेंगे। तो वी टू इक्वल्स टू क्या होगा यहाँ पर, वी टू इक्वल्स टू हो जाएगा एन टू, ये रिवर्स मतलब चेंज हो जाएंगे क्योंकि, और ये फिर हमारा क्या हो जाएगा N two upon N one multiply with V one, ये वी वन इधर चला जाएगा हमारा। ठीक है, सॉल्व कर लेंगे ना इसको, मुझे बताने की तो ज़रूरत नहीं है ना। अगर कोई डाउट होता है किसी भी न्यूमेरिकल में तो उसका नंबर लिख के कहाँ पर क्या डाउट है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे, मैं उसको सॉल्व कर दूंगा, समझा दूंगा, अगली वीडियो में ले लूँगा फिर से उस न्यूमेरिकल को, ठीक है। लेकिन कमेंट करके बताएंगे ज़रूर, ठीक है, अगर कोई डाउट होता है तो। और समझ में आ रहा है, अच्छा लगा है तो ये भी बताएंगे कैसा लगा वीडियो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ से we to हमने ये मेज़र कर लिया, मतलब ये कैलकुलेट करा। अब यहाँ से हम एन टू की वैल्यू हमारी कितनी है, वन है, और एन वन की वैल्यू टेन है, और multiply with V one, V one यानी कि टू थर्टी है, तो यहाँ पे कितना हो गया V two twenty three volt. इससे हमें क्या पता चल रहा है कि यहाँ पर रेशियो से ही पता चल रहा है कि हमारा जो ट्रांसफार्मर है वो क्या है, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है, यानी कि इधर वोल्टेज ज़्यादा होगा, इसका जो सेकेंडरी वाइंडिंग पर वोल्टेज होगा वो कम होगा स्टेप डाउन की वजह से, ठीक है। तो यहाँ पर कितना वोल्टेज होगा, ट्वेंटी थ्री वोल्ट। अब हम बात करते हैं पीक वैल्यू की। पीक वैल्यू मतलब V M, V M, V M कितना होगा, यानी कि हमारा जो एसी सिग्नल होता है वो कुछ इस फॉर्म में होता है, इस तरह से, ये इस तरह से साइन वेव होती है। तो ये जो पीक वैल्यू यानी कि वी एम कितना होगा ये कैलकुलेट करेंगे। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करते हैं, अपनी इस वैल्यू से सीधा सीधा रूट टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, सिंपल। तो सेकेंडरी वाइंडिंग की जो हमारी सेकेंडरी वोल्टेज जो हमारा इधर we to है जो हमने कैलकुलेट किया है, इसकी अगर हम पीक वैल्यू या मैक्सिमम वैल्यू की बात करें तो हम क्या करेंगे, रूट टू से सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे। तो we to को जब हम रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आ जाएगा थर्टी टू पॉइंट फाइव वोल्ट। तो ये हमारी पीक वोल्टेज है जिसको हम किससे डिनोट करेंगे, वी एम से, ठीक है। जो हम करेक्टरिस्टिक्स ड्रॉ करते हैं तो वी एम लेते हैं ना यहाँ पर मैक्सिमम वोल्टेज, तो ये वही है। अब हमें क्या करना है, इसमें सबसे पहले फाइंड करना है डीसी आउटपुट वोल्टेज। तो डीसी आउटपुट वोल्टेज कितना होगा, हम डीसी आउटपुट वोल्टेज की अगर बात करें तो हमें क्या करना है, जो हमारा ये पीक वोल्टेज है इसको हमारा ये एसी है, हमें इसको डीसी में कन्वर्ट करना है। तो डीसी में जब हम कन्वर्ट करते हैं तो डीसी आउटपुट वोल्टेज मेजर करते हैं, तो ये डायरेक्ट फार्मूला होता है हमारा डीसी आउटपुट वोल्टेज मेजर करने का, जो हाफ वेव Rectifier का है उसमें क्या होता है, V M upon pi. Pi से सिंपली हम डिवाइड कर देते हैं। जब इसको पाई से सिंपली डिवाइड करते हैं तो हमारी डायरेक्ट वैल्यू आ जाएगी। पाई की वैल्यू हम यहाँ पर थ्री पॉइंट वन फोर पुट करेंगे और जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये अप्रॉक्सीमेट या एग्जैक्ट कितना आ जाएगा, V D C equals to ten point three volt. ये हमारा पहला आंसर यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करें पीक इनवर्स वोल्टेज की तो हमें देख के पता लग रहा है, पता ही है इसमें लिखा हुआ भी हाफ वेव Rectifier है, और हाफ वेव Rectifier के लिए कितना होता है, वी एम होता है, ये हम अच्छे से पढ़ चुके हैं। तो वी एम हमारा ये पीक इनवर्स वोल्टेज होता है, और वी एम कितना हमारा हमने अभी यहाँ पर कैलकुलेट किया था three thirty two point five volt, तो यही हमारा डायरेक्ट आंसर हो जाएगा थर्टी टू पॉइंट फाइव वोल्ट, ठीक है स्टूडेंट्स। I hope आपको ये वाला न्यूमेरिकल भी अच्छे से क्लियर हुआ होगा। चलिए तो अब हम अगला न्यूमेरिकल डिस्कस करते हैं। बस ध्यान से सुनते चलें, समझते चलें, और जैसे मैं न्यूमेरिकल पूरा समझा दूं उसके बाद वीडियो पॉज करके न्यूमेरिकल को नोट ज़रूर करें, अपने हाथ से ज़रूर लिखें। इसलिए मैं PDF नहीं प्रोवाइड करा रहा हूं क्योंकि अपने आप से करोगे, अपने हैंड से करोगे न्यूमेरिकल तो ज़्यादा अच्छे से क्लियर होंगी चीज़ें और एग्जाम में भी न्यूमेरिकल को अटैम्प्ट कर पाओगे, ठीक है ना स्टूडेंट्स। यहाँ पर भी हम एक और Rectifier का न्यूमेरिकल देख लेते हैं। हमने पहले दो जो न्यूमेरिकल देखे वो Diode पर देखे सिंपल, यानी कि एक Diode पर देखा, एक Diode रेसिस्टेंस पर देखा, फिर दूसरा हमने, तीसरा हमने हाफ वेव Rectifier पे देखा। अब यहाँ पर हम फुल वेव Rectifier पे एक न्यूमेरिकल देख लेते हैं। क्या है numerical, determine the rating of transformer to deliver hundred watt.
ठीक है, इसकी रेटिंग फाइंड करनी है। कितना हंड्रेड वॉट डिलीवर कर, करता हो जो transformer of DC power to the load for a full wave rectifier. Full wave rectifier की यहाँ पर बात हो रही है, ये भी 2010 और 11 में आया हुआ क्वेश्चन है सिक्स मार्क्स में। ठीक है, अब यहाँ पर क्या दिया हुआ है, हम क्या करेंगे इसमें, हमें सबसे पहले तो डीसी वोल्टेज जो है वो एज्यूम करनी होगी। यहाँ पर डीसी वोल्टेज नहीं दी हुई है, तो जब भी हमें डीसी वोल्टेज एज्यूम करनी हो तो हम यहाँ पर अप्रॉक्सीमेट या बल्कि 10 वोल्ट ही यहाँ पर हम क्या करते हैं, एज्यूम कर लेते हैं। ठीक है, बस हमने जब डीसी वोल्टेज एज्यूम कर लिया, बस अब हमारा न्यूमेरिकल बिल्कुल सिंपल होता चला जाएगा। स्टेप बाय स्टेप ध्यान से सुनते चलें। सबसे पहले हम क्या देखेंगे, the value of IDC, यानी कि आईडीसी यानी कि डीसी करंट की अगर हम बात करें तो क्या होगा, P DC upon V DC. हमें पता ही है सिंपल क्या होता है, पी इज इक्वल्स टू यानी कि पावर इक्वल्स टू कितना होता है, वी इंटू आई। ठीक है ना, ये हमारा पावर का फॉर्मूला होता है। अब यहाँ से अगर हम I find करेंगे तो we multiply में तो इधर डिवाइड में चला जाएगा। अब बात हो रही थी डीसी की, तो I D C equals to P D C upon V D C हो जाएगा, और पी डी सी हमें दिया हुआ है सिंपल सिंपल यहाँ पर हंड्रेड what दिया हुआ है, तो हमने हंड्रेड यहाँ से यूज़ कर लिया, और वी डी सी हमने टेन माना है यहाँ पर एज्यूम किया, तो यहाँ पर टेन पुट कर दिया, तो यानी कि I D C कितना आ गया हमारा टेन एम्पियर यहाँ पर। ठीक है, यहाँ तक कोई डाउट नहीं है। अब बात करते हैं अब वी डी सी, जो वी डी सी का एक्चुअल फार्मूला होता है, अगर हम बात करें वी डी सी कितना होता है फुल वेव Rectifier के लिए, जो डीसी वोल्टेज होता है वो कितना होता है, two V M upon pi. ठीक है ना, कितना होता है, two V M upon pi, ये फॉर्मूला होता है हमारा फुल वेव Rectifier के लिए डीसी वोल्टेज के लिए। ठीक है स्टूडेंट्स, अब यहाँ से हम क्या करें, वी एम अगर कैलकुलेट करें तो वी एम कितना हो जाएगा, पाई इधर डिवाइड में इधर जाके मल्टीप्लाई में जाएगा, और टू इधर मल्टीप्लाई में इधर जाके डिवाइड में जाएगा, तो pi upon two into V D C. तो pi upon two into V D C हमने कितना मान रखा है, एज्यूम किया है स्टार्टिंग में टेन वोल्ट, तो यहाँ पर हमने जब टू से इसको डिवाइड किया तो कितना हो गया फाइव, और पाई से यानी कि थ्री पॉइंट वन फोर से मल्टीप्लाई करी तो फिफ्टीन पॉइंट सेवन वोल्ट हमारा यहाँ पर वी एम यहाँ पर कैलकुलेट हो गया। अब अगर हम इसकी R M S value calculate करें तो आर एम एस वैल्यू के लिए क्या है, सीधा सीधा वी हम रूट पाई से क्या वो रूट टू से क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। ठीक है ना, जब हम पीक वैल्यू निकालते हैं, मैंने इससे पहले न्यूमेरिकल में क्या बताया, जब हम वी एम निकालते हैं यानी पीक वैल्यू निकालते हैं, मैक्सिमम वैल्यू निकालते हैं, तो हम रूट टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, और जब हमें आर एम एस वैल्यू निकालनी है तो रूट टू से डिवाइड कर देते हैं। तो जब डिवाइड करेंगे तो वी एम कितना हमारा फिफ्टीन पॉइंट सेवन, इसको जब रूट टू से डिवाइड करेंगे तो हमारा डायरेक्ट आंसर क्या आ जाएगा इलेवन पॉइंट वन वोल्ट। ठीक है, और अगर हम बात करें I D C की, I D C की अगर हम बात करें किसमें, फुल वेव Rectifier में डीसी करंट कितना होता है, एक तो हमने पावर से यहाँ पर कैलकुलेट करा, लेकिन अब हम बात करें Rectifier की तो उसमें कितना होता है two I M upon pi. तो यहाँ से हमारा जो I am है, हमारा ये I am हम कैलकुलेट करेंगे, I D C हम ऊपर कैलकुलेट कर चुके हैं, तो ये पाई इधर फिर से मल्टीप्लाई में जाएगा टू डिवाइड में, तो पाई अपॉन टू इंटू हमारा ये कितना है टेन है, यहाँ पर I D C जो आया था टेन आया तो टेन से इसको डिवाइड किया और थ्री पॉइंट वन फोर से जब मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन पॉइंट सेवन एम्पेयर यहाँ पर हमारा I am आ जाएगा। तो अभी तक हमने क्या क्या वैल्यू कैलकुलेट करी, एक तो यहाँ पर I am calculate करा, एक V R M S कैलकुलेट करा हमने और एक यहाँ पर वी एम कैलकुलेट करा, ठीक है, और यहाँ पर I D C calculate करा। अभी आगे देख लेते हैं आगे क्या है इसमें फिर इस न्यूमेरिकल में कि जो I R M S है, अभी हमने I am calculate कर लिया, अब I R M S के लिए हम क्या करेंगे, उसको रूट टू से डिवाइड कर देंगे फिर से। जब हमें I am calculate करना होता है, मतलब पीक करंट कैलकुलेट करनी होती है, तो हम रूट टू से मल्टीप्लाई करते हैं और जैसी वोल्टेज में करते हैं वैसी सेम यहाँ पर। और I R M S current निकालनी है, आर एम एस करंट निकालनी है तो रूट टू से डिवाइड कर देंगे। तो ये I am जो हमने अभी पीछे कैलकुलेट किया था 15.7, इसको रूट टू से डिवाइड करेंगे तो ये भी सेम आ गया, कितना 11.1 एम्पियर सीधा सीधा, ठीक है। अब हम यहाँ पर बात करेंगे टी यू एफ की, ये यूटिलाइजेशन फैक्टर होता है ट्रांसफार्मर का। ये क्या होता है, DC power upon secondary power rating. DC power मतलब पावर, हमने अभी क्या बात करी, दी हुई है क्वेश्चन में टेन, वो सॉरी हंड्रेड दी हुई है डीसी पावर, पावर तो दी हुई है ना एग्जाम इसमें न्यूमेरिकल में। और सेकेंडरी पावर रेटिंग की बात करें तो हम सेकेंडरी पावर रेटिंग मतलब सेकेंडरी की बात हो रही है ना पावर रेटिंग की, तो यहाँ पर जैसे सेकेंडरी पावर रेटिंग यहाँ पर बना हुआ नहीं है डायग्राम, चलो मैं यहीं पर बना के दिखाता हूँ ना इस तरह से, अभी मैं बताता हूँ एक सेकेंड। ये हमारी प्राइमरी वाइंडिंग हो गई इस तरह से, इस तरह से, और यहाँ पर ये क्या होती है, इधर सेकेंडरी वाइंडिंग होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो वोल्टेज होता है उसकी पावर रेटिंग की बात चल रही है। तो यहाँ पर भी तो हमारा एसी है, बाद में तो डीसी में कन्वर्ट होता है Rectifier के बाद, वो भी पल्सेटिंग में होता है, तो यहाँ पर तो एसी है। तो सेकेंडरी पावर रेटिंग का मतलब इसकी पावर यानी कि यहाँ पर कितनी हो जाएगी, P is equals to V I होता है। तो यहाँ पर जो हमने वी आर एम एस और I R M S calculate करे हैं सेकेंडरी के लिए, वही हम वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पर। तो I R M S कितना है 11.1 और वी आर एम एस भी हमारा इतना ही आया था, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और परसेंटेज में कैलकुलेट करने के लिए हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे। इन दोनों मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे और डिवाइड करके हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो 81.6% हमारा यहाँ पर ट्रांसफार्मर का यूटिलाइजेशन फैक्टर आ चुका है, ठीक है ना। अब बात करते हैं इसके नंबर ऑफ टर्न्स का रेशियो। तो नंबर ऑफ टर्न्स हमारा क्या होता है, N one upon N two equals to V one upon V two. V one कितना है, टू थर्टी वोल्ट दिया हुआ है सिंपल ए सी में, और वी टू यानी कि अभी यहाँ पर जो वी आर एम एस हमने कैलकुलेट करी वो कितना है हमारा 11.1, और हमने इसको डिवाइड कर लिया तो आगे ट्वेंटी पॉइंट सेवन टू यानी कि N one upon N two is equals to twenty upon seven two या अपॉन में वन और लिख देंगे इस तरह से चाहे तो, ठीक है ना। तो ये हमारा क्या आ गया, फाइनली नंबर ऑफ टर्न्स आ गया। तो ये हमने सारे इसके पैरामीटर्स कैलकुलेट कर लिए हैं मैक्सिमम, ठीक है। तो हमें इसी न्यूमेरिकल में यही चीज़ें कैलकुलेट करनी थी, ठीक है स्टूडेंट। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे, अब ये नेक्स्ट टू क्वेश्चन हमारे Zener Diode पे आएंगे। Zener Diode में अक्सर पूछा जाता है न्यूमेरिकल, अगर आप देखें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर चेक करें तो आप उसमें देखेंगे कि हमारा जो Zener Diode है उससे न्यूमेरिकल अक्सर बन जाता है। Zener diode as a shunt regulator हम पढ़ चुके हैं, उसी पर बेस्ड ये numericals होते हैं हमारे, ठीक है ना। बहुत सिंपल न्यूमेरिकल आएंगे, बहुत छोटे से न्यूमेरिकल आएंगे, बहुत ईजी न्यूमेरिकल आएंगे, बस थोड़ा सा उसमें थोड़ा सा आपको कंसंट्रेट होकर इस numericals को समझना है और आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है ना स्टूडेंट्स।
देखिए अब हमें यहाँ पर क्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव की अगर हम बात करें, for the circuit of the following figure, यानी कि बात चली इस वाले सर्किट की। फाइंड क्या करना है, आउटपुट वोल्टेज फाइंड करना है हमें, voltage drop across R S यानी कि इस रेसिस्टेंस में कितना वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है ये फाइंड करना है, आउटपुट वोल्टेज ये फाइंड करना है पहला, और current through the Zener diode, इसमें फ्लो होने वाली करंट इस Diode में वो हमें कैलकुलेट करनी है। तो वन बाय वन हम देख लेते हैं। देखो यहाँ पर हमने इसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया, मतलब कुछ चीज़ें यहाँ पर बनाई, तो ये वाला हमने सर्किट दोबारा से ड्रॉ करा। क्या यहाँ पर जो आर एस है इसमें करंट हमने I S बना ली, यानी कि इसमें फ्लो होने वाली करंट को हमने I S से डिनोट कर लिया, Zener Diode में जो करंट फ्लो हो रही है उसको I Z से, और यहाँ पर लोड रेसिस्टेंस में आर एल से, ठीक है ना स्टूडेंट्स, क्लियर है यहाँ तक। बाकी तो सारी चीज़ें वही हैं, बस हमने ये सारी ये चीज़ें यहाँ पर करंट यहाँ पर मेंशन कर ली। अब इसमें हमें दिया हुआ क्या है, क्वेश्चन में हमें दिया हुआ क्या है हम ये देख लेते हैं। एक तो हमें वी एस दिया हुआ है, वी एस कितना है यानी कि ये वाला वोल्टेज जो सोर्स वोल्टेज है हमारा कितना है twelve volt. V Z Zener diode का वोल्टेज कितना दिया हुआ है एट वोल्ट यहाँ पर ये दिया हुआ है। आर एस यानी कि जो सोर्स रेसिस्टेंस है हमारा इसका कितना वैल्यू दिया हुआ है फाइव किलो ओम, और लोड रेसिस्टर जो है हमारा ये इसका कितना वैल्यू दिया हुआ है टेन किलो ओम, ठीक है स्टूडेंट्स। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले अगर हम बात करें आउटपुट वोल्टेज की, तो देखो ये जो आउटपुट वोल्टेज इस रेसिस्टेंस से ड्रॉप होने वाला जो वोल्टेज होगा वही हमारा आउटपुट वोल्टेज होगा, यानी कि जो आउटपुट वोल्टेज हम मेजर कर रहे हैं यहाँ पर वो इस रेसिस्टेंस के अक्रॉस मेजर कर रहे हैं, और इस रेसिस्टेंस में कितना करंट होगा, ये रेसिस्टेंस इस Zener Diode के साथ में कहाँ से है, सीरीज वो सॉरी पैरेलल में कनेक्ट है, और पैरेलल में जो वोल्टेज होता है हमारा सेम होता है, चाहे जितना इसमें होगा उतना इसमें होगा, जितना आगे कितने भी रेसिस्टेंस लगा लें सब में हमारा सेम ही होगा वोल्टेज। तो यहाँ पर कितना है वी जेड, यानी कि जितना इसका वोल्टेज है वो कितना है एट वोल्ट, यानी कि ये Diode जो हमें एट वोल्ट ड्रॉप कर रहा है वोल्टेज, तो सेम उतना ही वोल्टेज हमारा इस रेसिस्टेंस में भी होगा। तो आउटपुट वोल्टेज हमारा we not जो है वो वी जेड के इक्वल होगा, और वो कितना होगा एट वोल्ट होगा। ये देखिए पहली वैल्यू हमारी विदाउट एनी कैलकुलेशन कैलकुलेट हो चुकी है। कितना सिंपल न्यूमेरिकल आता है, ठीक है। अब आपको लग रहा होगा इतना सिंपल न्यूमेरिकल एग्जाम में थोड़ी ना आएगा, तो ये देखो 2011-12 में आया हुआ, और ऐसा नहीं है कि ये इतना पुराना आया है तो मतलब पहले आते थे इतने ईजी अब नहीं आएंगे या क्या है, कुछ ऐसा नहीं है। इस अभी भी ऐसे ही रिपीट होते हैं। मैं इनके न्यू ईयर्स लिखना अभी भूल चुका हूँ, मतलब मिले नहीं मुझे इस तरह से जहाँ से मैंने ये नोट किए हैं, ठीक है ना। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आप चेक करेंगे तो वहाँ से मिल जाएंगे। जब मॉडल पेपर बनाऊंगा तो उसमें करंट वाले न्यूमेरिकल भी मैं डाल लूँगा, ठीक है ना। लास्ट में जब सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा तो मैं आपको तीन चार मॉडल पेपर भी प्रोवाइड कराऊंगा जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, और सारा पेपर शायद उन्हीं में से ही आ जाएगा। बात करते हैं हम वी एस की, यानी कि क्या करना है हमें आर एस में फ्लो ड्रॉप होने वाली वोल्टेज, आर एस कौन सा, ये वाला, तो इसमें ड्रॉप होने वाली वोल्टेज हमने क्या मान लिया यहाँ पर, जो भी वोल्टेज हमारी यहाँ पर ड्रॉप होगी तो उसको हमें करना है कैलकुलेट। तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ से इसमें फ्लो होने वाली करंट अगर हम कैलकुलेट करें आर एस में तो वो करंट कितना होगा, तो करंट क्या होगा, देखो अब मैं एक चीज़ आपको यहाँ पर थोड़ा सा समझाता हूँ। मान लो सपोज करो एक ये पॉइंट है और एक रेसिस्टेंस है यहाँ पर और एक ये पॉइंट है, यहाँ पर वोल्टेज we one है और यहाँ पर वोल्टेज we to है, ठीक है। I think आप ये जानते भी होंगे। यहाँ पर करंट हमारी आई फ्लो हो रही है ठीक है, और यहाँ पर हमारा ये रेसिस्टेंस है। तो अगर मैं बोलूँ यहाँ पर करंट कितना होगा तो आप सिंपली बता सकते हैं जो आई होगा हमारा ओम्स लॉ से अगर हम देखें V equals to I R से, तो यहाँ पर जो आई होगा वो कितना होगा, यहाँ पर वोल्टेज कितना होगा, पोटेंशियल डिफरेंस जो होगा यहाँ पर पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, ये we one है ये और we to है, तो V one minus V two, V one minus V two upon में कितना हो जाएगा आर, जो रेसिस्टेंस की वैल्यू है। तो I is equals to V one minus V two upon R. तो सीधा सीधा अगर मैं I S की बात करूँ, ये, ये वैल्यू ना भी लिखूँ अगर मैं, तो आप इस जो मैंने अभी ये समझाया इससे आप बहुत आसानी से ये I S यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर करंट कितना होगा, करंट कितना होगा, यहाँ पर ये जो पोटेंशियल इस टर्मिनल पे वोल्टेज कितना 12 वोल्ट और यहाँ पर कितना वी जेड दिया हुआ 8 वोल्ट, तो यानी कि V S minus V Z upon यहाँ पर आर एस, तो यही हमारा यहाँ पर लिखा हुआ V S minus V Z upon R S, ठीक है। या सीधा सीधा हम बात करें क्या है कि जो वी एस होगा हमारा, अगर इसमें हम यहाँ पर केवीएल अप्लाई करें तो कितना होगा वी एस, यहाँ पर वोल्टेज सोर्स कितना वी एस, और इसमें आगे कितना होगा, यहाँ पर वोल्टेज कितना होगा I S into R S, और यहाँ पर कितना वोल्टेज है वी जेड, तो यही लिखा हुआ है I S into R S plus V Z equals to कितना हो गया वोल्टेज सोर्स वी एस के इक्वल। तो यहाँ से जब I S calculate करेंगे तो सीधा सीधा हमारा यही फॉर्मूला यहाँ पर बनेगा। तो वी एस हमें कितना है 12 वोल्ट दिया हुआ है इसमें क्वेश्चन में, minus V Z eight volt हमें दिया हुआ है, अपॉन में आर एस फाइव किलो ओम दिया हुआ है, तो फाइव किलो ओम यानी कि five into ten to the power three कर लेंगे, यहाँ पर four upon five into ten to the power three हो जाएगी, और ये ऊपर जाएगी टेन टू the power three तो माइनस की हो जाएगी, और माइनस की थ्री को हम मिली एम्पियर लिखते हैं, और जब फोर को फाइव से डिवाइड करेंगे तो पॉइंट एट मिली एम्पियर आ जाएगा, ठीक है ना। I think आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी यहाँ तक। अभी हमने I S calculate कर लिया है, तो आगे अभी और कैलकुलेट कर लेते हैं। अब हमने जो करना है रेसिस्टेंस जो है हमारा आर एस, ये जो रेसिस्टेंस आर एस है हमारा, यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप कितना होगा वो हमें कैलकुलेट करना है। तो वोल्टेज ड्रॉप कितना होगा सीधा सीधा हम कहाँ से करेंगे I S into R S, यानी कि यहाँ पर जो वोल्टेज होगा इसमें, इसमें वोल्टेज कितना होगा इक्वल्स टू I R होता है, तो आई हमारा I S मान लिया हमने, आर हमारा आर एस है, तो I S हमने यहाँ से कैलकुलेट कर लिया और आर एस हमें दिया हुआ है फाइव किलो में, तो यहाँ सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर देंगे हम यहाँ पर इनको। ये देखो I S जो है point eight into ten to power minus three होगा क्योंकि मिली एम्पियर था, और ये फाइव किलो में तो five into ten to power three हो गया और किलो की वजह से, ठीक है। जब इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर वोल्ट हमारा फाइनली यहाँ पर आंसर आ जाएगा, ठीक है ना स्टूडेंट्स। I hope आपको ये चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। अगर हम बात करें लास्ट हमारा क्या है, the current through the Zener diode, Zener diode में फ्लो होने वाली करंट हमें I Z calculate करनी है। अब हमें क्या पता है since V naught equals to I L R L, यानी कि जो we not होगा हमारा आउटपुट वोल्टेज होगा वो कहाँ पर है, इसके अक्रॉस है, तो इसको अगर हम बात करें तो I L into R L होगा, तो V naught equals to I L into R L होगा, ठीक है ना। यहाँ पर वोल्टेज जो होगा हमारा, अब जो I L हम यहाँ से मेजर करेंगे तो I L equals to कितना हो जाएगा V naught upon R L, R L divide में चला जाएगा, तो we not तो हमारा कितना एट वोल्ट हमने अभी यहाँ पर मेजर ही किया था सबसे पहले पॉइंट में, यहाँ पर सेम होता है वी जेड के इक्वल हो जाएगा, अपॉन में आर एल कितना है यहाँ पर आर एल जो है हमारा यहाँ पर कितना दिया हुआ है, टेन किलोम दिया हुआ है, ठीक है ना, टेन किलोम दिया हुआ है। तो ten into ten to the power three हो गया, जब डिवाइड करेंगे तो eight into ten to the power minus four या सीधा सीधा लिखेंगे पॉइंट एट मिली एम्पियर, ठीक है। तो हमारा I L हमने यहाँ से कैलकुलेट कर लिया। अब हमारे पास I L भी है, हमारे पास I S भी है, इससे पीछे हमने कैलकुलेट करा। तो I S जो है हमारा जो सोर्स करंट होगा वो यहाँ पर आकर दो पॉइंट में डिवाइड हो रहा है, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, ठीक है, एक आगे चली गई यहाँ पर और एक यहाँ पर। तो I S equals to कितना हो जाएगा इस नोड पर अगर हम चेक करें, के सी एल लगाएं यहाँ पर, तो I S is equals to कितना हो जाएगा, इनकमिंग करंट क्या है इस नोड पर I S, और आउटगोइंग करंट कौन सी हमारी I Z plus I L, तो I S equals to I Z plus I L हो जाएगा। तो ये वाला हम यहाँ पर सीधा सीधा फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे, I S equals to I Z plus I L. यहाँ से हमें निकालना क्या है, जेनर करंट, यानी कि Zener Diode में जो फ्लो हो रही है करंट I Z, तो I Z is equals to कितना होगा, I S में से इधर I L को ले जाएंगे, सब्ट्रैक्ट होगा, और दोनों ही हमारे सेम है, तो जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो हमारा करंट हो जाएगा किसमें, Zener Diode में। तो बहुत सिंपल सा न्यूमेरिकल था, थोड़ा सा आपको देखने में लेंदी लगा है, लेकिन ज़्यादा लेंदी करने में नहीं होगा, मुझे समझाने में टाइम लग रहा है इन numericals को, लेकिन आपको करने में टाइम नहीं लगेगा अगर आता होगा तो, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो I hope आपको ये चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। चलिए एक न्यूमेरिकल और कर लेते हैं यहाँ पर Zener Diode से रिलेटेड, ठीक है स्टूडेंट्स। देखो वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिए, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो स्टूडेंट्स हम बात करते हैं अपने अगले न्यूमेरिकल का जो Zener Diode पर बेस्ड है हमारा ये भी। तो इस न्यूमेरिकल में है क्या यहाँ पर, देखो हमें क्या करना है, calculate the following from the circuit. I S calculate करना है, यानी कि इसमें रेसिस्टेंस आर एस में जो current I S, I L यानी कि लोड रेसिस्टेंस में, और I Z जो हमारा Zener Diode में है। साथ में हमें पी जेड भी यानी कि पावर भी कैलकुलेट करनी है Zener Diode की, ठीक है। बहुत सिंपल सा, बहुत छोटा सा न्यूमेरिकल है, इसमें ज़्यादा बड़ा न्यूमेरिकल नहीं है। इसमें दिया हुआ है क्या, आर एल दिया हुआ है हमें टू किलोम, और एक फिर दिया हुआ है हमारा आर एल टेन किलोम, ठीक है ना, टू किलोम और टेन किलोम, यानी कि इन दोनों के लिए हमें ये वैल्यूज़ फाइंड करनी है, ठीक है। तो अगर हम बात करें सबसे पहले क्या दिया हुआ है I S की, अगर हम बात करें तो मैंने जैसे बताया था I S यहाँ पे इससे प्रीवियस वाले न्यूमेरिकल में हमने डिस्कस किया, I S is equals to कितना हो जाएगा, ये वाला वोल्टेज माइनस ये वाला वोल्टेज यहाँ पर दिया हुआ है टेन वोल्ट अपॉन में रेसिस्टेंस, तो कितना हो गया V S minus V Z upon R S. तो वी एस हमारा फिफ्टीन वोल्ट दिया हुआ है यहाँ पर ये, और वी जेड हमारा टेन वोल्ट दिया हुआ है यहाँ पर ये, तो fifteen minus ten upon two kilo ohm ये रेसिस्टेंस की वैल्यू दी है, two into ten to power three हो जाएगा, यहाँ पर five upon two into ten to power three हो जाएगा, डिवाइड करेंगे टू पॉइंट फाइव और टेन टू पावर थ्री ऊपर जाके माइनस का हो जाएगा, तो ये मिली में कन्वर्ट हो जाएगा, और two point five into ten to the power three ampere या टू पॉइंट फाइव मिली एम्पियर, ठीक है। अब हमारा जो ये I S हमने सबसे पहले ये फाइंड आउट कर लिया है, ठीक है ना, क्लियर हो गई स्टूडेंट्स बात। अब हमें जो है ना यहाँ पर जो कैलकुलेट करना है, अब हमें क्या करना है, एक तो I L calculate करना है, लोड रेसिस्टेंस का लोड करंट हमें कैलकुलेट करनी है, दूसरा हम बात कर लेते हैं, ठीक है। किस किस के लिए करना है, एक तो अगर हमें लोड करंट जो कैलकुलेट करनी है, एक तो आर एल किसके लिए, टू किलो ओम के लिए, एक आर एल टेन किलो ओम के लिए, दोनों के लिए अगर हम I L calculate करके यहाँ पर बताना है, तो I L हमारा सीधा सीधा क्या हो जाएगा, V Z upon R L. यहाँ पर हम सीधा क्या लिखें, V naught upon R L, यानी कि यहाँ पर जो भी वोल्टेज होगा अपॉन आर एल।
लेकिन वोल्टेज कौन सा होगा, जो इस Zener Diode का वोल्टेज है वही तो यहाँ पर पैरेलल है, दोनों सेम होगा, तो इसलिए हमने इसको वी जेड ही लिख लिया, तो V Z upon R L यहाँ पर हो गया। तो वी जेड हमारा टेन वोल्ट यहाँ पर दिया हुआ है, तो टेन वोल्ट यानी कि अपॉन और आर एल कितना, सबसे पहले टू किलो ओम के लिए बात कर रहे हैं, for R L two kilo ohm, तो जब यहाँ पर सीधा सीधा डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा फाइव मिली एम्पियर आ जाएगा। फिर अगर हम बात करें किसके लिए, टेन किलो ओम के लिए बात करें, टेन किलो ओम के लिए यहाँ पर टू नहीं होगा, सॉरी ये टेन किलो ओम होगा, टेन किलो ओम, ठीक है। टेन अपॉन टेन, टेन से टेन कैंसिल, अपॉन में ten to the power three होगा, ऊपर जाके माइनस हो जाएगा, तो वन मिली एम्पियर हमारा ये हो जाएगा, ठीक है ना। कैलकुलेशन I hope मैं जहाँ तक समझता हूँ आप कर ही लेंगे, कैलकुलेशन आप पे इतनी तो आती ही होगी, ठीक है। अगर फिर भी कोई से न्यूमेरिकल में डाउट होगा तो कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। अब उसके बाद हमने I L calculate कर लिया, ठीक है। I S हम कैलकुलेट कर चुके हैं, I L हम कैलकुलेट कर चुके हैं, अब हमें करना है I Z calculate, ठीक है। I Z Zener diode में जो करंट है हमारी, ठीक है, तो कितना होगा ये हम पढ़ ही चुके हैं। हमारा जो I S होता है, सोर्स करंट जो होता है वो इक्वल होता है I Z plus I L. तो यहाँ से अगर हम I Z calculate करें तो I S minus I L हो जाएगा, यानी कि I S source current में से हमारा लोड करंट सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हमारा सीधा सीधा आ जाएगा, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें कितना है सोर्स करंट हमारा कितना था टू पॉइंट फाइव, और जो हमारा लोड करंट है वो कितना है हमारा वन मिली एम्पियर, ठीक है ना, कितना है वन मिली एम्पियर। तो यहाँ पर जब हम one two point five milli ampere में से वन मिली एम्पियर को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा यहाँ पर वन पॉइंट फाइव मिली एम्पियर हमारा ये आ जाएगा। किसके लिए, टेन किलो ओम रेसिस्टेंस के लिए। टू किलो ओम रेसिस्टेंस के लिए हमने क्यों नहीं कैलकुलेट करा यहाँ पर, वो इसलिए नहीं कैलकुलेट करा, टू किलो ओम के लिए जो करंट है हमारी I L वो कितनी है फाइव मिली एम्पियर है, और I S हमारा कितना टू पॉइंट फाइव मिली एम्पियर है, तो ये माइनस में आएगा, तो वो उसकी हमें नीड नहीं है, उसको हम नेगलेक्ट करते हुए चलेंगे, छोड़ते हुए चलेंगे। अब हमें पी जेड कैलकुलेट करना है। पी जेड क्या होता है, P equals to V I होता है, तो P Z equals to V Z into I Z. V Z कितना है टेन वोल्ट, और I Z अभी हम कैलकुलेट कर ही चुके हैं वन पॉइंट फाइव मिली एम्पियर। जब हमारे पास I Z ten kilo ohm के लिए है रेसिस्टेंस के लिए, तो ये भी हम टेन किलो ओम के लिए कैलकुलेट करेंगे। तो ten into one point five ये जो निकाला है into ten to power minus three milli ampere की वजह से, तो जब इनको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, यानी कि इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, सिंपल फिफ्टीन हो गया, टेन को पावर थ्री को हमने माइनस थ्री को हमने मिली लिख लिया, और ये पावर है तो वॉट इसकी यूनिट होती है, तो फिफ्टीन वॉट हमारा आ गया टेन किलो ओम रेसिस्टेंस के लिए, ठीक है स्टूडेंट्स। I hope आपको ये सारे numericals बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। किसी भी न्यूमेरिकल में कोई डाउट है तो ज़रूर कमेंट करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनको भी इन वीडियोस का फ़ायदा मिल सके। तो ये Diode के न्यूमेरिकल थे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्लिपर और क्लैम्पर के न्यूमेरिकल और समझाऊंगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अच्छे से पढ़ाई करें, आपके एग्ज़ाम आने से पहले पहले मैं पूरा सिलेबस कवर भी कराऊंगा, साथ में आपको कुछ मॉडल पेपर भी प्रोवाइड कराऊंगा जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही रामबाण साबित होंगे, ठीक है ना। चलिए स्टूडेंट्स, तो आज के लिए इतना ही, ओके।